दोस्तों, क्या आपने कभी कोई ऐसी मुर्गी देखी है जो काले अंडे देती हो? और क्या हो अगर आपको खाने के लिए पिंक कलर का अंडा दे दिया जाए? प्लस क्या आपको पता है कि दुनिया में एक ऐसा जानवर भी मौजूद है जो पत्थर जैसे अंडे देता है? वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के सबसे अनयूजुअल एग्स के बारे में बताने जा रहा हूं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। स्टोन एग। दोस्तों, इस अंडे को फर्स्ट ग्लांस में देखकर ऐसा लगता है जैसे ये अंडा नहीं बल्कि अंडे की शेप का कोई पत्थर है, लेकिन आपको जानकर हैरानगी होगी कि ये एग बिल्कुल रियल है। इसे ईमू नाम के परिंदे से हासिल किया जाता है। ये परिंदा ऑस्ट्रेलिया के डेजर्ट्स में पाया जाता है। इसके एग का कलर डीप ग्रीन होता है और ये साइज में भी काफी बड़े होते हैं। इस अंडे का साइज एक नॉर्मल बंदे के हाथ के बराबर होता है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस अंडे का वजन भी तकरीबन आधा किलो के बराबर है। इस अंडे के अंदर पैंतालीस फीसद जर्दी और पचपन फीसद सफेदी होती है। एक्सपर्ट शेफ्स के मुताबिक ईमू बर्ड का अंडा इतना बड़ा होता है कि इसे तीन से चार लोग आराम से खा सकते हैं। और इनका कहना है कि अगर आपको तीन पाउंड का केक बनाना हो तो इस परिंदे का एक ही अंडा काफी हो जाएगा। एक और मजे की बात यह है कि इन अंडों का टेस्ट भी काफी मजेदार होता है, लेकिन इस एग का शेल इतना हार्ड होता है कि इसे तोड़ना काफी मुश्किल है और इसके लिए डिफरेंट गैजेट्स यूज किए जाते हैं। Pink egg. दोस्तों, ये जो ब्यूटीफुल पिंक एग आप देख रहे हैं इसे लैंगशन चिकन से हासिल किया जाता है। लैंगशन चाइना की एक चिकन ब्रीड है जो काले कलर की होती है। इस चिकन की सबसे खास बात यह है कि ये पिंक कलर के एग देती है। फीमेल लैंगशन एक वीक के अंदर चार से पांच अंडे ही दे पाती है। इसके एग का साइज नॉर्मल अंडों से बड़ा होता है, लेकिन इनमें प्रोटीन की मिकदार इतनी ही होती है जितनी छोटे अंडों में पाई जाती है। इस नस्ल की मुर्गी ज्यादातर पूरा साल ही अंडे देती रहती है। नॉर्मल रूटीन में तो ये मुर्गी भी सफेद या ब्राउन रंग की ही अंडे देती है, लेकिन कभी-कभार इन अंडों का रंग गुलाबी भी हो जाता है। रिसर्चर्स के मुताबिक इन चिकन्स के अंदर हार्मोनल चेंजेस की वजह से इनके एग्स पिंक कलर के हो जाते हैं, जो दिखने में बहुत ही रेयर लगते हैं। हालांकि इनके अंदर सेम वही मटेरियल होता है जो नॉर्मल एग में होता है। इसमें कुछ भी अनयूजुअल नहीं होता, सिर्फ इनका कलर ही बहुत अट्रैक्टिव होता है। एनीवे, जो भी हो, ये अंडे वाकई ही में बहुत ब्यूटीफुल हैं। blue eggs. दोस्तों, शायद आप में से बहुत से लोगों ने रॉबिन बर्ड का नाम सुना होगा। ये एक छोटा सा और बहुत ही खूबसूरत परिंदा है। इस परिंदे का कलर ब्राउन होता है, जबकि इसकी नेक और फेस ऑरेंज कलर के होते हैं। लेकिन इससे भी ज्यादा अमेजिंग और खूबसूरत इस बर्ड के एग्स होते हैं। इनका कलर पेल ब्लू होता है। लेकिन इससे भी इंटरेस्टिंग बात यह है कि हर रॉबिन फीमेल बर्ड ब्लू कलर के अंडे नहीं देती, सिर्फ अमेरिकन रॉबिन बर्ड के अंडे ही ब्लू कलर के होते हैं। एक्सपर्ट्स के मुताबिक रॉबिन बर्ड के अंदर अंडों का ये यूनिक कलर इनके ब्लड में मौजूद हीमोग्लोबिन की वजह से होता है। आपको जानकर हैरानगी होगी कि फीमेल रॉबिन बर्ड एक सीजन में सिर्फ तीन से चार अंडे ही दे पाती है, इसलिए इनके अंडे बहुत ज्यादा रेयर होते हैं। ये साइज में काफी छोटे होते हैं, लेकिन इनमें कैलोरीज की हाई अमाउंट पाई जाती है। दुनिया में बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जिन्होंने इन एग्स को रियल में देखा है, क्योंकि ये एक्सट्रीमली रेयर होते हैं।
Purple egg. दोस्तों ये जो पर्पल कलर के अंडे आप देख रहे हैं इन्हें ग्रेट टिनामू बर्ड से हासिल किया जाता है। ये परिंदे साउथ अमेरिका में पाए जाते हैं। इनका साइज काफी ह्यूज होता है जिसकी वजह से ये ज्यादा ऊंचाई पर नहीं उड़ सकते। लेकिन इन परिंदों की सबसे स्पेशल और अमेजिंग चीज इनके अंडे होते हैं। इस परिंदे के अंडों का कलर ब्राइट ब्लू या फिर पर्पल होता है। साइज और शेप में तो ये अंडे नॉर्मल एग्स जितने ही होते हैं, लेकिन इनके कलर को देखकर ऐसा लगता है जैसे इन्हें किसी ने ब्लू या पर्पल पेंट के अंदर डिप कर दिया हो। एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये अंडे सिर्फ देखने में ही अमेजिंग नहीं लगते, बल्कि इनके अंदर आम अंडों के मुकाबले ताकत भी ज्यादा होती है और इनका टेस्ट भी कमाल का है। एनीवे जो भी हो, ये एग्स रियली बहुत अट्रैक्टिव हैं। ब्लैक एग। दोस्तों ये जो डल ब्लैक अंडा आप देख रहे हैं ये दुनिया के सबसे अनयूजुअल और यूनिक एग्स में से एक है। इस अंडे को देने वाली चिकन स्पीसीज का नाम अयाम सेमानी होता है। ये ज्यादातर इंडोनेशिया में पाई जाती है। इस मुर्गी का कलर कंप्लीटली ब्लैक होता है और इवन इसके गोश्त का कलर भी काला होता है, इसलिए इससे बनने वाला एग भी ब्लैक रंग का ही होता है। इस चिकन की एक और खास बात यह है कि ये हफ्ते में सिर्फ एक या दो ही अंडे देती है और इवन कई मुर्गियां तो छह छह महीनों तक अंडे ही नहीं देती, इसलिए इस चिकन के अंडे काफी ज्यादा रेयर होते हैं। और एक और यूनिक बात यह है कि इस मुर्गी के अंडों का साइज नॉर्मल एग के मुकाबले में बड़ा होता है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इन अंडों में दूसरे अंडों की निस्बत फैट और प्रोटीन भी ज्यादा होता है। ये अंडे रेयर होने की वजह से आम अंडों की निस्बत 50 गुना ज्यादा महंगे होते हैं। इन अंडों का इस्तेमाल ज्यादातर एक्सपेंसिव इंडोनेशियन रेसिपीज में किया जाता है और इन्हें सिर्फ अमीर लोग ही खा पाते हैं। biggestegg. दोस्तों ये जो क्रीमी व्हाइट एग आप देख रहे हैं ये दुनिया का सबसे बड़ा अंडा है। असल में ये शुतुरमुर्ग का अंडा है और ये बात तो हम सब जानते हैं कि शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे बड़ा परिंदा है, इसलिए इस परिंदे का अंडा भी दुनिया का सबसे ह्यूज एग है। आपको जानकर हैरानगी होगी कि ऑस्ट्रिच के एक अंडे का वजन 2 किलो से भी ज्यादा होता है। इसका साइज इतना बड़ा है कि अगर नॉर्मल अंडों से इसका मुकाबला किया जाए तो शुतुरमुर्ग का एक अंडा आम मुर्गी के 24 अंडों के बराबर है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस अंडे को पकाना भी आसान काम नहीं होता। उसकी वजह यह है कि शुतुरमुर्ग के अंडे का छिलका काफी थिक होता है और ये आम अंडों की तरह बाउल पर मारने से नहीं टूटता। इसे तोड़ने के लिए एक खास किस्म की ड्रिल का इस्तेमाल किया जाता है, तब कहीं जाकर इसका छिलका उतरता है और अंडे को बाहर निकाला जाता है। और इवन इसे बॉयल करने के लिए भी कई घंटे लग जाते हैं। आपको जानकर हैरानगी होगी कि ऑस्ट्रिच के एक अंडे में 2000 से ज्यादा कैलोरीज, 47% प्रोटीन और 45% फैट होता है। एनीवे ये अंडा वाकई ही में जंबो है। chinese eggs. दोस्तों अगर अंडों की बात की जाए तो नॉर्मली इनका कलर व्हाइट होता है और ये अंदर से येलो कलर के होते हैं। लेकिन क्या आपने कभी ऐसा अंडा देखा है जो बाहर से तो व्हाइट हो लेकिन अंदर से काला हो? वेल ये जो एग आप देख रहे हैं ये अंडा चाइनीज है। चाइना के लोग इसे बहुत ही शौक से खाते हैं। आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये अंडा सौ दिन पुराना है। आप सब सोच रहे होंगे कि अंडा भला सौ दिनों तक सही कैसे रह सकता है। असल में ये एक मॉडिफाइड एग है जिसे खास तरीके से पुराना और काला बनाया जाता है। दरअसल ये बतख का अंडा है जो शुरू में तो सफेद ही होता है, लेकिन फिर इसे मट्टी, नमक, लेमन और पानी के बने हुए एक पेस्ट में कवर करके सौ दिनों के लिए जमीन में दफन कर दिया जाता है। सौ दिन गुजरने के बाद इसे मट्टी से बाहर निकालते हैं तो ये अंडा पूरी तरह काला हो चुका होता है। देखने में तो ये अंडा गला सड़ा हुआ और खराब लगता है और इवन इसका शेल भी काफी गंदा होता है, लेकिन चाइनीज लोगों का मानना है कि ये प्रोटीन से भरा हुआ और हेल्दी अंडा होता है, इसलिए वो लोग इस सड़े हुए अंडे को बहुत ही शौक से खाते भी हैं। ये सच में हमाकत है। ग्रीन एग्स। दोस्तों जब भी अंडों का नाम आता है तो हमारे माइंड में व्हाइट या फिर ब्राउन कलर की एक चीज का ख्याल आता है, लेकिन क्या आपने कभी सब्ज रंग का अंडा देखा है? वेल, ये जो अंडा आप देख रहे हैं इससे ज्यादा यूनिक एग आज से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा। इसे देने वाले परिंदे का नाम कॉसवेरी होता है। ये परिंदा डार्क ग्रीन और लाइट ग्रीन दोनों कलर्स के अंडे देता है। ग्रॉसवे बर्ड ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और ये दुनिया का सेकंड हैवीएस्ट बर्ड है। इसका साइज बड़ा होने की वजह से ये परिंदा अंडे भी बड़े-बड़े देता है। इसका एग ऑस्ट्रिच के अंडे से सिर्फ चंद इंच ही छोटा होता है। फीमेल बर्ड एक वक्त में तीन से पांच अंडे देती है और ये रोज रोज अंडे नहीं देती। इस परिंदे के अंडे हासिल करने के लिए कई दफा कई कई महीनों का इंतजार करना पड़ सकता है। आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये अंडे इतने रेयर और यूनिक हैं कि ऑस्ट्रेलिया में इन्हें जू के अंदर भी रखा जाता है ताकि लोग इन्हें देख सकें। ये सच में कमाल है। कोन शेप एग। दोस्तों वैसे तो आप सबने बहुत से परिंदों के अंडे देखे होंगे, लेकिन क्या आपने कभी कोन शेप का अंडा देखा है? ये जो अनयूजुअल एग आप देख रहे हैं ये गुलमोइटे बर्ड का अंडा है। गुलमोइटे सी बर्ड की एक नस्ल है जो पहाड़ों में पाई जाती है। इनके अंडों की शेप और कलर दोनों ही बहुत स्पेशल होते हैं। ये मोस्टली व्हाइट या लाइट ब्लू कलर के होते हैं और इनके ऊपर डार्क कलर के बहुत सारे स्पॉट्स मौजूद होते हैं। इन अंडों को देखकर ऐसा लगता है जैसे किसी ने इनके ऊपर पेंटिंग कर दी हो। इसके अलावा अगर इनकी शेप की बात की जाए तो ये भी बहुत ही अनयूजुअल होती है। ये अंडा कोन शेप का होता है। इसका शुमार दुनिया के सबसे खूबसूरत एग्स में किया जाता है। आपको जानकर हैरानगी होगी कि गुलमोटे के एग्स इतने ज्यादा एक्सपेंसिव होते हैं कि आम बंदा इन्हें खरीदने की सोच भी नहीं सकता। इवन दुनिया के ज्यादातर लोग तो इन्हें सिर्फ तस्वीरों में ही देख पाते हैं क्योंकि ये एग्स बहुत ही रेयर होते हैं। बहरहाल जो भी हो, ये अंडा वाकई ही में बहुत यूनिक है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haider tv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।